मंगलबार वृत की विधी, सर्वसुक, रक्तविकार से मुक्ती, राज से सम्बान तथा पुत्र की प्राप्ती के लिए मंगलबार का वृत उत्तम है. इस वृत में के हूँ और गुड का ही भोजन करना चाहिए. भोजन दिन रात में एक बार ही गरहन करना ठीक है. वृत 21 पूजा करनी चाहिए, तथा मंगलबार की कथा सुननी चाहिए. मंगलबार वृत की कथा, एक ब्राह्मन दमपत्ती के कोई संतान नहीं हुई थी, जिसके कारण पती-पत्नी दुखी थी. वो ब्राह्मन हनुमान ची की पूजा हे दू वन में चला गया. वो पूजा के साथ महवेर जी से एक पुत्र की कामना प्रकट किया करता था. घर पर उसकी पत्नी मंगलबार का वृत पुत्र की प्राप्ती के लिए किया करती थी. मंगल के दिन वृत का भोजन बना कर हनुमान ची को भोग लगाने के बाद स्वयम भोजन गरहन करती थी. एक बार कोई वृत जिसके कारण ब्रह्मन ने भोजन न बना सकी तब हनुमान जी का भोग भी नहीं लगाया वो अपने मन में ऐसा प्रण करके सो गई कि अब अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगा कर अनगरहन करूंगी वो भोग की 82 छे दिन पड़ी रही मंगलवार के दिन तो उसे जगन और निष्ठा को देखकर प्रसन हो गए उन्होंने उसे दर्शन दिये और कहा मैं तुमसे अतिप्रसन हूँ मैं तुमको एक सुन्दर बालक देता हूँ जो तुमारी बहुत सेवा किया करेगा हनुमान जी मंगल को बाल रूप में उसको दर्शन देकर अन्तध्यान ह सुन्दर बालक पाकर ब्रामणी अतिप्रसन्य हुई ब्रामणी ने बालक का नाम मंगल रखा कुछ समय पश्चात ब्रामण वन से लोटकर आया प्रसंचत सुन्दर बालक को घर में किरिडा करते देखकर वो ब्रामण पत्नी से बोला ये बालक कौन है पत्नी ने कहा मंगल पानी बात बना रही है। एक दिन उसका पती कुई पर पानी भरने चला तो पत्नी ने कहा कि मंगल को भी साथ ले जाओ। अपना जीवन आनंद पूर्वक व्यतीत करने लगे जो मनोशे मंगलवार्त वरत कथा को पढ़ता है या सुनता है और नियम से वरत रखता है उसके हनुमान जी की करपा से सब कश्ट दूर होकर सर्वसुक प्राप्त होता है झाल